आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे हूँगे मेरे नाम इसे दहां तक नहीं हो तर श्टडी आई क्यों आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों युनेसको वर्ल हरीटेज साइट पर हम ले रहे हैं देख रहे हैं आपने समझा इससे पहले हमने इंट्रोडक्शन देखा था कि युनेसको वर्ल हरीटेज साइट क्या होती है पैमाना क्या होता है किसी भी देश में हरीटेज साइट को चुनने का और इसके इंपैक्ट क्या होता है वो लेच्चर अविलेबल है उसके बाद हमने आगरा फोर्ट को देखा ठीक है आगरा फोर्ट के बारे में जाना क्योंकि वह एक वर्ड हेरिटेज साइट है भारत की वर्ड हेरिटेज साइट को देखेंगे अभी तक तो 37 थी उनली 37 लेकिन दोस्तों बढ़ाई हो हम सब के लिए बहुत ही खुशी का पल है क्योंकि भारत में एक और हेरिटेज साइट जुड़ गई है बिल्कुल अर्तिस हो गई है हाली में युनेसको ने ये डिसिजन लिया है कि अरे भया पिंक सिटी जैपुर रजवाडो का शहर वर फिलाल आज हम देखेंगे आपके सामने क्या दिख रहा है एनी गेसेस लोग खड़े हुए हैं खुप सूरत ये दिख रहा है ना केफ्स हैं गुफाए हैं यहां से एंट्री लीजे बड़ा मजा आता है दूर का नजारा है दोस्तों नेचर से अगर आपको रूबरू होना है तो इन जगाओं पर चले जाए है है क्या होता है दोस्तों धरोगर देखिए क्या है कि कुछ आर्किटेक्चर कुछ आर्ट जो होती है वो हमारी परंपरा हमारे ट्रेडिशन को दिखाती है आपके सामने जो तस्वीर है वो ट्रेडिशन को दिखाती है बुद्धिजम को देगी यहां पे चैत्य मिलेंगे यहां पे विहार मिलेंगे एक समय पर हजारों हजारों बुद्धिस्ट मॉंक टीचर रहा करते थे डिसाइपल्स रहा करते थे खुबसूरत क्या है यह बिल्कुल सही पैचाना यह है अजनता केप्स जी हाँ तो आप मेरी बात से इत्रिफाक रखेंगे सिड अंडर्स को रिकनेक मेरा फेस्बुक पेज़ है सिधान अगनी ओतरी के नाम से मेरी फेस्बुक प्रुफाइल है दोनों ही जगा प्रेचवी पीडिया प्रेश सकते हैं सवाल भी पूछ सकते हैं अगर आप 2020 के UPSC एक्जाम क कर लिया है आजनता को हम कर रहे हैं और नालंदा युनिवर्सिटी को भी दोस्तों हम रिव्यू कर चुके हैं तो उसके बाद फिर हम बुद्धिस्ट मॉनुमेंट्स एट सांची पर आएंगे ठीक है ना तो एक एक करके हम सारी वर्ड हेरिटेज साइट सारी कल्चरल साइ और बहुत ही खुब्सूरा शेर है तब ही तो इसको एक शहर को वर्ड हरिटेज साइट कर दिया है क्या बात है हमारे लिए यह गर्व का पल है नाचुरल आप देख सकते हैं दोस्तों नाचुरल एडियास कौन कौन से जो वर्ड हरिटेज साइट से रेट हिमालिय नैशनल कंजरवेशन पार्क काजी रंगा नैशनल पार्क कियोला दियो नैशनल पार्क मानस नंदा देवी एन वैल्यो फ्लाव्स सुन्दवन्स वेस्टेंड हार्ट खांजेंग डोन्स यह नाम बड़ा खतरनाक है मुझसे कभी प्रनौंस नहीं होता है नैशनल पार्क 2016 यह मिक्स नहीं ही तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगर हम बात करते हैं युनेस्को वर्ल्ड हरिटेज साइड तो मैंने आपको बताया अजन्ता केपसकी तो मैंने आपको बताया कि यह बुद्धिजम को धर्शाता है दोस्तों बिसिकली क्या है कि यह पूरे पहाड को काट गया है गुफाएं बनाए गई है यहां पे बुद्धिस्ट मॉंक्स के रहने के लिए जगा बनाए गई है वह पूजा कर सके वह मैडिटेट कर सके और बुद्धिजम को समथ सके यहां पे टीचर्ज थे जो बुद्धिजम पढ़ाते थे तो भईया इनका महत वह बहुत ह है ना बुद्धिजम नेपाल से ही जन्मा भारत से ही जन्मा एक तरीके से आप कह सकते हैं ठीक है क्योंकि उसमें सब कुछ एक था सोला मा जन्पत्स थे और हम अगर बुद्धिजम की बात करें दोस्तों तो वैसे तो गौतम बुद्ध की नहीं सेपरेट बियाग्राफी रि अगर 2500 साल पहले उनका जन्म हुआ उसके बाद भगवान बुद्ध जो है हाला कि वैसे तो बहुत लोग इस से एगरी नहीं करते हैं कि बुद्ध ने खुद ही बोला था कि मुझे कभी भगवान का दर्जा नहीं देना लेकिन उन्होंने निर्वान अटेंड किया दोस्तो उन्होंने वो उनको ज्यान की प्राप्ती हो गई इनलाइटेंड हो गए वो और उस ज्यान की प्राप्ती दोस्तो जो उनको हुई उन्होंने उसको फैलाना शुरू किया अपनी टीचिंग्स को फैलाना शुरू किया दोस्तो तो अब बुद्ध ने क्या बोला था कि भया दुख जो है सबसे बड़ा कारण है, दुख है इंसान में, ठीक है, और ये दुख क्यूं आता है, तृष्णा के कारण, इक्छा के कारण, ठीक है, हम इक्छा करते हैं, ठीक है, यही है cause of sorrow, ठीक है, जिसको four noble truths बोला था, ठीक है, चार noble truths, की problem क्या है इंसान में, दुख है, दुख क्यों आता है, इक्छा की वज़े से, हम इक्छा करते हैं, हम लाल्ची हो जाते हैं, तृष्णा को त्याग दो, इस दुख से कैसे हटे हम, इसी तृष्णा को त्याग दो, निर्वान अटेंड कर लो, निर्वान पूरी तरीके से enlightened हो जाओ, सारी इंद्रियों को ज चीजे अपने आप हो जाएंगी, आप दोस्तों फिलाल तो मैं बुद्धिजम में नहीं जाओंगा, आप देख लिजएगा मेरा एक पूरा separate lecture है, दो पार्ट में आपको सब कुछ पता चल जाएगा, उसमें मैं इनकी पूरी कहानी, जीवन और उसके बाद जो नोंने ट्र लोग बुद्धिजम की टीचिंग्स को मानते थे, लेकिन बाद में जैसा हर धर्म में होता है, स्प्रिट हो जाता है, दो ब्रांच हमेशा निकलेगी, ऐसे ही यहाँ पे हुआ, दो ब्रांच निकल गई, सबसे पहले निकली यहाँ पे महायान, महायान और दोस्तों यह सब कब हुआ था यह सब हुआ था जब किंग कनिश्क कुशाणल डानिस्टी के किंग कनिश्क राजा थे उनके रें में सब हुआ था वो बुढद्धिजम को बहुत मांते थे और दोस्तों देखिए चार यहां पे DJsollyang Colorado ही ये आपको पता ही है, जो चौती काउंसिल थी, वो किस ने की थी? कंडलबन में हुई थी? कनिशक uAPP फिक है, और उसी चौती काउंसिल में पुधित्त कंसिल में स्पलेट हो गया था, बुधिद्ध जो की बुद्ध को सबसे उपर मानता है ठीक है, और यहीं सही तो भहिया मतुरा गांधार स्कूल ओफाइट निकले ठीक है और महायान में ही स्प्लेट हुआ जो कि बुद्धिजम को मानता है कि बुद्धा की मूर्ती बना के उसकी पूजा करो महायान बुद्ध है सबसे उपर और दूसरे हीन यान लैसर वहकल हीन मतलब नीचे लैसर वहकल बुद्धिजम की पूजा करो जो उन्होंने बोला है वो मानो तो यह स्प्लेटिंग है ठीक है तो महायान बुद्ध को एक भगवान मानते हैं हीन यान बहते हैं कि हर को बुद्धिजम हो सकता है, हर कोई बुद्धा हो सकता है, ठीक है, तो ये चीज़ है, अब ये सारी चीज़े हो रही है, तो अब देखिए, बुद्धिजम फैल रहा है, ठीक है, बुद्धिजम दुनिया भर में जा रहा है, लेकिन कोई ऐसा सेंटर तो चाहिए ना, जहां से ये सारी बनना शुरूर हुए और आप कह सकते हैं कि अजन्ता केफ फी एक तरीके का इंस्टिट्यूट था जहां पे लोग जो है वो रहते थे ठीक है जहां पर बुद्धिस्ट मॉंग रहते थे यहां पर पढ़ाई करते थे ठीक तो यह चीज़ है अभी आम आगे बताएंगे बैगराउंट क्लियर हो गया हिस्ट्री क्लियर हो गई बहुत बढ़िया अगर हम बात करते हैं अजन्ता केफ की दोस्तों तो इसकी लोकेशन की बात करते हैं दोस्तों तो अजन्ता केफ जो है आपको अगर अजन्ता केफ जाना है महरास्ट्र चाहिए और अंगाबाद में है यह दोस्तों और बहुत ही खुबसूरा मैं तो गया था जब मैं दस्वी रक्षा में था दोस्तों बगल में है अलोरा के अलग है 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 अलग किसे यह बनाया गया होगा पूरे पहाड को काट के दोस्तों इतनी खुबसूरत मूर्तिया बनाई है यह अविश्वस निय है कसम से बता रहा हूं कि आखों कोई भरोसा नहीं होता कि कैसे यह बनाया होगा ठीक है इतने बड़े बड़े पहाड है दोस्तों उसको पूरा काट के और इसकी लोकेशन ऐसी है कि चारो तरफ आपको हर्याली जंगलों से घिरा हुआ है और बगल में नदी बहरी अरे इतना खुबसूरत नजारा है देखिए दोस्तों नेचर यही तो है ना जंगल पहाड नदी तीनों यहां पर एक साथ मिलते हैं बहुत ही खुबसूरत जाती है कोई दिक्कत नहीं है अगर आप शीर्डी जाते हैं ठीक है वैसे शीर्डी भारत का सबसे इंपोर्टेंट तीर्थिस्तल है तो शीर्डी जा रहे हैं आप मनमार्ट में जाईए शीर्डी जाईए वहां से भी आप टैक्सी करके चले वह भी 100-500 किलोमेटर दूर है एलूरा केफ्स एलूरा और अजन्ता केफ्स तो बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों ठीक है जो रंगावाद में स्थित है और बिल्कुल जब आप महराष्ट जाईए तो यहाँ पे जरूर जाईए और यूनेस्कोवर्ट है अब तो जरूर जाना यार ठीक है तो यह चीज रही है उसके बाद दोस्तों यह आप देख सकते हैं तो बहुत ढूर से लिएगया व्यूर तो पास से काफी आई ड़ी हम केवस की बात करेंगे ठीक है अगर हम बात करते हैं यह बनी कप थी दोस्तों और किसने बनाई थी दोस्तों तो ऐसा बोला जाता है हाला कि अभी भी इस पर डाउट है ठीक है लेकिये क्या है ना कि जिन आर्टिस्ट ने यह बनाई जो मॉंक्स इंवाल्ड थे ज में काफी जादा मदद की थी ठीक है यह महरास्ट्र में है महरास्ट्र पूरा वो डेकन प्लेट्व आपको पता ही है अब डेकन प्लेट्व में क्या हुआ था दोस्तों अच्छा एक चीज़ और बता दूं कि यह जो यह जो पहार काटे गए हैं यह जो इनकी रॉक्स थी बेसॉल्ट लावा यह बहुत ही सकत थी ठीक है बहुत ही क्योंकि यह लावा से बनी हुई थी दोस्तों डेकन प्लेट्व आपको पता ही है यहाँ पर यह पूरा का पूरा डेकन प्लेट्व किससे बना हुआ है डेकन ट्रैप जो है वो लावा से बना हुआ है यहाँ पर ल कौफी तक खोदा गया है ड्रिल करके पूरे पहाण को काटा है और अजंता केप्स बनाई है अब वुल्यू बिलीव इट कितना ज्यादा टफ होगा इट अब वेरी वेरी टफ टास्क हुमंगस टास्क बट स्टिल इतना बहतरीन काम किया है और यह सब अंसंग हीरो और आपक कहानिया है ठीक है भगवान बुद्ध की कहानिया है भगवान बुद्ध की कहानिया क्या कि भगवान बुद्ध का पिछला जनम कैसा था भगवान बुद्ध राजा कैसे थे ठीक है और भगवान बुद्ध ने जो पूरी जर्नी की वो क्या तो उनकी कहानिया उनसे हुआ था वो सत्व वहना डाइनस्टी हाला कि जो इनीशली जो फेस था तब तो बहुत पूरी तरीके से हम देखते हैं कि आजंता केव जो है वो पूरी तरीके से complete नहीं हुई थी ठीक है मैं आपको बताता हूं दोस्तों जो cave नंबर 9, 10, 12, 13 और 15 ठीक है 9 तो सबसे पुरानी oldest caves है ठीक है यह 120 से लेकर 180 तक मतलब 200 साल में इसको complete किया गया तो सत्व वहना डाइनस्टी यह सा माना जाता है सत्व वहना डाइनस्टी थी तब और इन्हीं के ही रेन में यह जो फर्स्ट फेस है वो शुरू हुआ था दूसरा फेस जो है वो दोस्तों फिफ्ट सेंचूरी के राउन शुरू हुआ था ठीक है 460 से 480 और इसी सेकेंड फेस में दोस्तों उस समय आपको बता दू कि वाका टाका राजा हरी सेन थे और इसी दोरान दोस्तों बहुत सारी नई केप से जोड़ी गई, सेकेंड फेज में दोस्तों एक से आठ केप्स, ठीक है, बन टू एट केप्स, उसके बाद जारवी केप्स और 14 और 29, ठीक है, इन फाक्ट 19, 26, 29 तो बिलकुल नई केप्स हैं, तो इस सेकें इन फेज में पूरा रेनोवेशन होता है, क्योंकि बुद्धिजम दोस्तों, उस समय अपने पीक पे था, हम देखते हैं कि अशोक ने बुद्धिजम को अपना लिया था, ठीक है, इवन गुपता ने भी बुद्धिजम के प्रती बहुत ज़धा टॉलरेंट थे, कनिश का बुद्धिजम का उदय इतनी जबर्दस तरीके से हुआ, और भारत में ऐसे फैला, कि फिर एक ऐसी जगा बनाना बहुत ज़धा जरूरी हो गया, जो बुद्धिजम को फैला है, एक चीज़ और दोस्तों, यह जिस तरीके से बना हुआ, यह काफी प्रोटेक्टेड है, मत हो अपनी पढ़ाई करते तो, यह पूरा प्रोटेक्टेड है, अभी आपको बताता हूँ कि किस तरीके से इन केफ्स की खोज हुई थी, 1819 में इन केफ्स को खोजा गया था, वो भी बड़ी इंटरस्टिंग कहानी है, ठीक है ना, यह चीज़ है, अब अगर हम अजंता दोस्तों, चलिए, ठीक है, अब हम उसी की बात करते हैं, 1819 में दोस्तों यह खोजा गया था, ठीक है, ब्रेटिश ओफिसर आपको बता देऊं कि जॉन इसमें तो और अपनी कमपनी के साथ ऐसी शिकार पे गये थे, ठीक है, शिकार पे जंगल गये, महरास्ट के जंगलों म गये बाग का और बाग एकदम से गायब हो गया, तो वो लेकिया, यह क्या बात है, यह बाग कहा चला गया, ओना तो यहीं चाहिए, और उसके बाद जब वो नीचे गए, भईया उन्होंने अजन्ता केव को खोज लिया, तब उन्होंने देखा कि यहां पे यह धार्मिक इ थल है, वैसे बता दूए, मनलब पूरे धर्म को धर्चाता, बुद्दिस्म धर्म को धर्चाता है, तो धार्मिक किस थल है, जब उन्होंने यह देखा, सीधा केव नंबर 10 पे वो गए, तब उनको पता चला कि हमने इतिहास रच दिया है, और हमने एक ऐसी चीज खोज ली है, जिसका इंपोर्टेंस बहुत बड़ा है, ठीक है, और हलां कि वहां के गाउं वाले पहले से ही जानते थे, खैर वो तो जानेगे ही जानेगे, ठीक है, और वही पर यह गाउं है अजंता, उसी कही नाम पे अजंता केवस पड़ा, ठीक है न, तो यह चीज है, अगर हम में डिवाइड है, ठीक है, सबसे पहले यहां पे चैत है, चैत क्या होते हैं दोस्तों, जहां पे पूजा की जाती है, और दूसरा विहार, हाला कि अजंता केवस में 80% विहार है, विहार क्या रहे होटल, आज का होटल, आप उस समय का विहार समझ सकते हैं, विहार जहां प place of meditation भी use होता है ठीक है और central में बिल्कुल center पे बुद्धा की बहुत बड़ी यहाँ पर हमको statue मिलता है ठीक है बहुत बड़ा ठीक है ताकि वो ध्यान लगा सके तो यह सारी चीजे हैं हमको बहुत सारे विहार मिलते हैं दोस्तों 80% यहां पर विहार आपको को मिले गया हम थोड़ा सा देख लेते इस तरीके के देख लिए यह विहार एठीक है ना यह रेक्टाइगूलर शेप में हैं और भाईया यहां पर आपको और मिट्री मिलेगी, यह hall है, यह बहुत बड़ा, हर विहार में आपको hall मिलेगा, और कुछ-कुछ विहार तो double, triple story है, देख सकते हैं, कुछ विहार के आगे वरांदा है, कुछ के आगे नहीं है, कुछ के आगे तो आपको garden भी मिल जाएगा, जी हाँ, तो में भी हो सकता है, कि यहां पर पढ़ाते हैं, जैसे college में भी आपने देखा होगा, जो पढ़ाते हैं, उनको बहुत इच्छा compound मिलता है, बहुत इच्छा घर रहने को मिलता है, जो पढ़ते हैं, तो हो सकता है, उस तरीके का कुछ हो, ठीक है, और यहां पर आप देख सकते हैं, कि यह pillar से supported है और हर विहार के साथ में एक dormitory है, रूम है यहां पर, इसी रूम में ही रहते थे, बुद्धिस्टमोंस जो यहां पर पढ़ाई करते थे, और यहां पर आपको बुद्धा का statue भी मिलेगा, ध्यान करने की, meditate करने की जगा भी है, और hall आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है न तो यह चीज है, आगे जाएंगे, आगे के अंदर का तो मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ, आपको विंडो भी मिलेगी, ठीक, तो यह है, खूब सूरत दोस्तों, देख सकते हैं न, यहां पर कोई चला जा तो अपने आप भी ध्यान करने बाएड़े है, इतना मज़ा, सोच यहां पर 28 केफ्स है और यह पूरी केफ्स का विवरण दिया गया है, विक्कीपीडिया से खूब सूरत मैप है दोस्तों, यह पूरी केफ्स का विवरण जो है, वो दिया गया है, हम देखते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट नौवी, दसवी, दसवी केफ्स में ही जो अन्सम हैं ठीक है यह सबसे पुरानी केफ से और उसके बाद बाक्ती जो आप देख रहे हैं वो नई केफ से इनका जो पूरा काम है वो सेकेंड फेज में हुआ ठीक है ना तो यह चीज है समझ गए चलिए आगे बढ़ता है यह दोस्तों चैते हैं चैत वर्शेप होल सा यहां पर प पूरा डोम है ठीक है उसको स्टूब कहते हैं बहुत ही खुबसूरत और यहां पर आप देख रहे हैं स्टूब के अंदर होता है चैत जहां पर पूजा होती है और सेंटर पे होगी भगवान बुद्ध की तस्वीर और यह पिलर से सपोर्टेड और यह सेमी सर्कुलर है ठ दोस्तों आपने देखा होगा कि हम जब मंदिर में जाते हैं तो हमारे जो में डैटी है ठीक है वो तो सेंटर में रहता है और साथ में ऐसे एक सर्कुलर पूरा दिया रहता है पूरा घूमते घूमते जाए और इन सर्कुलर मतलब यह जो सर्कुलर पूरा शेप होता है यह लाखो लाखो यहाँ पर बुद्धिस्ट रहते थे लेकिन फिर दोस्तों 6th, 7th century आते आते जब यहाँ पर लगा की problem हो रही है और war जो है वो चल रहे हैं, instability है, civil war चुरू हो गए हैं, तब एक एक करके monks ने इसको छोड़ दिया, इन सारी जगाओं को छोड़ दिया, केव से वो चले गए, तो एक समय पर यहाँ पर बहुत सारे लोग रहते थे, बहुत सारे बुद्धिस्ट monks रहते थे, ठीक है, अब आप यह देख सकते हैं, वाका टाकाज ने यह पूरा जो second phase है उसको एक तरीके से बनवाया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर trade भी बहुत अ एंपायर तो चली रहा था यह आपको पता है यह पूरी पूरा एक लेचर लिया वह आप देख सकते हैं, ठीक है, clear, मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया, वैसे आपको बता दो कि जो बुद्धा का स्टैचू है वो धम चक्क परिवत्तना के उसमें है, मतलब ऐसा मतलब वो दर्शाय गया, जैसे वो पढ़ा रहे हैं, आपको पता ही ना, बुद्धिजम की लाइफ के, बुद्ध की लाइफ के चार फेज है, ठीक है, कौन-कौन से भाईया, पटाक से बता दो कुछ याद आ रहा है, निर्वाण, कुछ करके याद आ रहा है, धर्मचक परिवर्तन चलो, कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है, तो यह चीज है, तो अजन्ता केफ बहुत ही इंपोर्टेंट है, खूब सूरत है, बहुत ही सुन्दर है, जरूर जाइए भाईया, हम तो यहीं बोलेंगे कि बिल्कुल गूंग क्या यह बहुत मजा आईगा, और अच्छा हाँ, इस चीज और ही बताना बूलिया, पेंटिंग्स भी आपको डेर सारी मिलेगी यहापे, यहापे आपको बुद्धिस्ड पेंटिंग्स मिलेगी, ठीक है ना, फ्रेस्को पेंटिंग्स और इस तरीके से उसको बनाया गया है, लेयर्स पे लेयर्स चड़ाई गई हैं, ताकि यह वक्त के साथ-साथ खराब ना हो जाए, हाला कि ऐसा नहीं हुआ दोस्तों, बारासो साल फुरानी पेंटिंग्स हैं दोस्तों, खराब तो हो नहीं है, दीमे दीमे उसका रंग भी उड़ गया, लेकिन अभी भी बहुत सारी पेंटिंग्स इंटक्त है, तो जरूर देख